Subscribe and press the bell icon to never miss a video from testbook.com.
Hello everyone, नमस्कार। स्वागत है आप सबका Testbook डॉट कॉम के प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम आरजू कक्कड़ है और इस सेशन में मैं जिस टॉपिक पे आपके साथ डिस्कशन करने जा रही हूँ वो है human development index 2020। बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप देख सकते हो प्रीवियस ईयर पेपर्स में काफ़ी ऐसे सवाल इंडेक्स पे सीधा-सीधा पूछे जाते हैं जिसमें आपसे इतना ही पूछ लिया जाएगा कि इंडेक्स रिलीज कौन करता है, मतलब बहुत ईजी। या फिर कभी पूछ लिया जाएगा इस इंडेक्स की डायमेंशंस, किस इंडिकेटर्स पे ये इंडेक्स लाया जाता है। ये मैं नहीं पूछ रही हूँ, UPSC ने आपसे सीधा ऐसे सवाल पूछे हैं। प्रीवियस ईयर पेपर्स में आप देख सकते हो, जो बच्चे प्रीवियस ईयर सेशंस देख रहे हैं मेरे, उनको पता होगा कि उन्होंने जब इन सही आंसर्स या आंसर्स जो भी मेंशन किए थे अपने, काफ़ी ऐसे सवाल जो हैं अ, हमने देखे हैं प्रीवियस ईयर पेपर में, तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। अब इसको शुरू करने से पहले मैं आपके लिए एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट कर देती हूँ। Testbook आपके लिए Testbook पास लेकर आया है। सिर्फ और सिर्फ टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में साल भर के लिए आप ये पास अवेल कर सकते हो, जहां पर आपको ट्वेल्व थाउजेंड प्लस मॉक टेस्ट देने को मिलेंगे, साथ ही साथ हंड्रेड प्लस कोर्सेज भी रहेंगे। इसके अलावा आपको थ्री मंथ्स के लिए गाना का सब्सक्रिप्शन भी फ्री मिलेगा। Testbook की साइट पर जाइए, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां पर जाकर आप इस ऑफर को अवेल कर सकते हो। अब बात करते हैं इस human development index की। अभी ये रिसेंटली क्यों न्यूज़ में है, क्योंकि इंडिया ने, अब अगर इंडिया की रैंकिंग इस इंडेक्स में देखें तो इस साल जब ये रिलीज़ हुआ ट्वेंटी ट्वेंटी के एंड में, तो इंडिया की जो रैंकिंग है बताई गई कि वो कितनी आई है, वो वन थर्टी वन है। वो इंडिया ने जो ये रैंकिंग दी है इस साल अपनी, वो ड्रॉप करी है टू रैंक से। पिछली बार वन थर्टी वन नहीं थी, इस बार वन थर्टी वन है, गिर गई है, पहले अ, दो रैंक से गिर गई है। और आउट ऑफ टोटल कंट्रीज कितनी है, one eighty nine countries. United Nation, uh, human development index, ये जो इंडेक्स है, सबसे पहला सवाल ही यही उठता है कि इसको रिलीज कौन करता है। सीधा सवाल है, एक ए फोर साइज की शीट लो, उसमें मेंशन कर दो नोट्स में कि UNDP, United Nation Development Programme, इसको याद कर लो, अभी याद रह जाएगा, बाद में भूल जाओगे, भूलना बिल्कुल नहीं है। सीधा सीधा क्वेश्चन UPSC में या किसी भी और एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हो वहाँ पूछा जा सकता है। ये एक ऐसा टूल है जो मेजर करता है कंट्री की ओवरऑल परफॉर्मेंस, किसमें, सोशल और इकोनॉमिक डायमेंशंस में। कैसे, अभी इसके पैरामीटर से आप जान लोगे। ये एवरी ईयर जो है, UPSC अगर आपसे कभी ऐसा सवाल पूछे कि ये रिपोर्ट हर साल रिलीज होती है, दो साल में एक बार रिलीज होती है, तो ये जो यूएनडीपी जो कंट्री को रैंक करता है इस रिपोर्ट के बेसिस पे, तो हर साल जो है ये annual report human development index के फॉर्म में रिलीज करी जाती है। इंडिकेटर्स की बात करूं यहाँ पर तो देखो, life expectancy for health, expected year of schooling, mean year of schooling, GNI per capita.
for the standard of living. तो यहाँ से सवाल पूछा जा सकता है। इसको बच्चे काफ़ी hdi के पैरामीटर्स में कंफ्यूज होते हैं, कंफ्यूज होने की बात नहीं रहेगी। अभी ये चार पॉइंट्स ध्यान में रख लो कि ये जो इंडेक्स क्या क्या चार मेजर इंडिकेटर्स लेके चलता है। आगे फ्लो चार्ट में इसको और अच्छे से कवर कर दूंगी। लेकिन इस बार के इंडेक्स में एक बहुत खास बात हुई है। खास बात क्या है ये देख लो, क्योंकि इंपॉर्टेंट है। अगर इंपॉर्टेंट है, कुछ नया हुआ है, तो यहाँ पर हर साल इंडेक्स रिलीज हो रहा है, लेकिन इस बार के इंडेक्स में कुछ नया इंट्रोड्यूस हुआ है, तो क्वेश्चन बहुत चांसेस है यहाँ से फ्रेम हो सकता है। पहली बार ऐसा हुआ है कि यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम ने इंट्रोड्यूस किया एक नया metric to reflect the impact caused by the each country's per capita carbon emissions and its material footprints. तो इस बार क्या है, यूएनडीपी ने एक नया मैट्रिक इंट्रोड्यूस किया जो आपको बताएगा कि क्या बताएगा कि ये जो फॉसिल फ्यूल्स कितना यूज कर रहे हैं, कार्बन एमिशन का पर कैपिटा कार्बन एमिशंस क्या क्या इम्पैक्ट कॉज कर रहे हैं, कितना बड़ी कंट्रीज जो हैं, जैसे हम देखते हैं कि क्लाइमेट चेंज हो रहा है तो जो पॉल्यूटिंग कंट्रीज हैं जिनकी एमिशन जो है बहुत ज़्यादा निकलती है, तो टॉप फोर कौन सी हैं। तो यहाँ पर ये इंडेक्स उस बेसिस पे भी रैंकिंग देगा आपको ये देखते हुए कि विच मेजर्स क्या मेजर करेगा, अमाउंट ऑफ फॉसिल फ्यूल्स जो आप रिसोर्सेज यूज़ कर रहे हो, मेटल्स यूज़ कर रहे हो to make the goods and services जो आप कंज्यूम कर रहे हो, तो कितना कार्बन एमिशन हो रहा है और क्या फॉसिल फ्यूल्स, कितने गुड्स एंड सर्विसेज, कितने रिसोर्सेज यूज़ कर रहे हो, इन सब का मेजर भी किया जाएगा। इस मैट्रिक का नाम जो रखा है वो है प्लेनेटरी प्रेशर्स। ध्यान रख लो, इंपॉर्टेंट है, कल को आपसे पूछ लिया जाएगा, बस इतनी सी term. Planetary pressure was recently seen in news है, ये टर्म किससे एसोसिएटेड है, तो फिर कंफ्यूज नहीं होना, बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़ क्योंकि अभी रिसेंटली ऐसा हुआ है और उसको एडजस्ट किया गया है HDI human development index के अंदर, और इसका नाम फिर क्या रख दिया, PHDI भी बोलते हैं इसको, दैट इज प्लेनेटरी प्रेशर्स है, तो इसको पी आगे लगा दिया, प्लेनेटरी प्रेशर्स, फिर आगे human development index. ठीक है, इंडिया की परफॉर्मेंस की जैसे मैं बात कर रही थी तो आप देख सकते हो चेंज हुई है फ्रॉम 2018 माइनस दो दो ड्रॉप से रैंक करके 131 पे पहुंच गया है। साउथ अफ्रीका 114 पे है। 2019 का कंप्लीट उन्होंने डाटा लिया था 2020 के लिए रिलीज करने के लिए, क्योंकि 2020 में पैंडमिक भी आया। तो यहाँ पर पाकिस्तान की अगर मैं रैंक बताऊं तो उन्होंने कुछ इसे चेंज नहीं किया है, 154 है, इंडिया की रैंक 131 है, काफ़ी उससे अच्छी है। बांग्लादेश और नेपाल भी हमारे बॉर्डरिंग कंट्रीज़ हैं, नेबर्स हैं, तो इनकी रैंक भी आप देख सकते हो वो भी ड्रॉप हुई है, लेकिन बांग्लादेश 133 पे है और नेपाल 142 पे है। रशिया की अगर मैं बात करूं तो रशिया की रैंक इस साल भी डिक्रीज हुई है माइनस थ्री से, लेकिन अभी वो 52 रैंक पे है। तो ये आपको कुछ बताया, ये इंडेक्स जो है were adjusted to assess the planetary pressures. India would, अगर वो बोल रहे हैं कि अगर आपने ये जो प्लेनेटरी प्रेशर्स, ये जो नया जो बताया गया है कि इसको अगर इसके असेस पे अगर निकाला जाए तो India would move up eight places in the ranking. Report कहती है अगर इसको इंक्लूड किया जाता तो इंडिया की रैंक जो है वो एट प्लेसेस से इंप्रूव हो जाती और हाई हो जाती, इंक्रीज कर जाती। बात करूं दूसरे कंट्रीज की परफॉर्मेंस की तो नॉर्वे ने इस बार इंडेक्स में टॉप किया है, पूछा जा सकता है सीधा सवाल, लेकिन बोला, फिर वापस बोला जा रहा है कि अगर मैं बात करूं इस न्यू मैट्रिक की जो प्लेनेटरी प्रेशर एडजस्टेड hdi है, तो उस बेसिस पे नॉर्वे जो है वो भी 15 प्लेसेस से फॉल करता है और आयरलैंड टॉप करता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, इस साल UPSC में क्या पता ऐसा सवाल पूछ लिया जाए कि किसने टॉप किया है hdi के अंदर, तो नॉर्वे ने टॉप किया है। अगर वो पूछे कि अगर PHDI को, अ, ध्यान में रखा जाए तो क्या नॉर्वे ने टॉप किया है, बिल्कुल नहीं, आयरलैंड ने टॉप किया है। 50 countries would drop entirely out of the very high human development group category. अगर मैं इस न्यू मैट्रिक को इन, अ, यूज करें हम लोग, तो वो बोल रहे हैं कि 50 कंट्रीज ऐसी हैं जो सीधा सीधा इस कैटेगरी में से जो अभी इसमें फॉल कर रही हैं, वेरी हाई, हाई भी नहीं, बहुत very high human development group की कैटेगरी है, वहां से फिर वो एंटायरली बाहर निकल आएंगी, ड्रॉप आउट हो जाएगा अगर, अगर इस न्यू मैट्रिक को, अ, ध्यान में रखा जाए तो। ऑस्ट्रेलिया भी it will fall 72 places in the ranking. United States, Canada वो भी अपने प्लेसेस से 45 और 40 प्लेसेस से रिस्पेक्टिवली फॉल कर जाएंगे। अ, अगर उनका देखा जाए कि नेचुरल रिसोर्सेज पे क्या इम्पैक्ट हो रहा है, अगर वो भी रिफ्लेक्ट किया जाए। चाइना भी 16 प्लेसेस से ड्रॉप कर जाएगा, करंट रैंकिंग अभी उसकी 85 है, लेकिन अगर नेचुरल रिसोर्सेज और प्लानिटरी प्रेशर अगर मैट्रिक को देखा जाएगा तो भी चाइना की जो, अ, प्लेस है वो 16 प्लेसेस से गिर जाएगी। मैं बात कर रही थी human development index के कंपोनेंट की, इसको ऐसे फ्लो चार्ट से याद रखना। देखो सीधा सीधा है, human development index में तीन डायमेंशन होते हैं। तीन डायमेंशन क्या हैं? Health, education, living standard. Health, education, living standard. Health इसके नाम से याद रख लो, एच से हेल्थ, ई से एजुकेशन, एल से लिविंग स्टैंडर्ड। हेल्थ के अंदर आगे अगर मैं इंडिकेटर्स की बात करूं, हेल्थ में जैसे लाइफ एक्सपेक्टेंसी, एजुकेशन के अंदर एक्सपेक्टेड ईयर ऑफ स्कूलिंग और मीन ईयर ऑफ स्कूलिंग, और लिविंग स्टैंडर्ड्स के अंदर gross gross national income per capita. तो ये इसके अंदर के कुछ इंडिकेटर्स हैं। ब्रॉडली तीन डायमेंशंस हैं, हेल्थ जैसे कि हेल्थ, एजुकेशन और लिविंग स्टैंडर्ड। आप अपना कोई भी निमोनिक फॉर्म कर सकते हो, ये सिर्फ इसलिए था ताकि जितने भी ऐसे इंडेक्स हैं उनके पैरामीटर्स जो हैं उस पर हम लोग कंफ्यूज ना हो, क्योंकि ऐसे सवाल जो है पूछे जाते हैं। जैसे ईज ऑफ डूइंग इंडेक्स पे UPSC ने क्वेश्चन पूछ लिया था बेस्ड ऑन उसके पैरामीटर्स। तो आई आज के लिए इतना ही। आई होप आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। Human development index के बारे में काफ़ी जानकारी मिल गई होगी, इंपॉर्टेंट है, एक नया क्राइटेरिया जो है वो इंट्रोड्यूस किया, न्यू मैट्रिक आया, वेरियस कंट्रीज़ की रैंकिंग, इंडिया की कहाँ रैंकिंग आती है और कैसे इसको मेजर किया जाता है, क्या इंडिकेटर्स रहते हैं, कैसा टूल है, कौन रिलीज करता है, तो अच्छे से जान लिया है। इसको रिवाइज ज़रूर कर लेना क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन फ्रेम होता है। Till then I wish you all a very best of luck and thank you from my side.